हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BANKING CAREER पर। मेरा नाम उमेश यादव है। दोस्तों, LIC exam notification को लेकर के आप में से बहुत सारे कैंडिडेट जो है हमेशा पूछते रहते हैं कि सर LIC AAO journalist का नोटिफिकेशन कब आएगा, LIC ADO का नोटिफिकेशन कब आएगा, LIC assistant का नोटिफिकेशन कब आएगा। दोस्तों, आप सभी को इस एग्जाम के बारे में इस video में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना चाहता हूँ। आप सभी को जो है कुछ बातें बताना चाहता हूँ जिसको आपको ध्यान में रख करके आगे बढ़ना है, आपको जो है प्रिपरेशन करना है। आप सभी को जो है हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आपको सक्सेस मिलेगा। दोस्तों, मैं आप सभी को हमेशा जो है रियल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूं, हमेशा आप सभी को स्टडी के लिए मोटिवेट करता हूं, स्टडी के लिए गाइड करता हूं। आप मेरे चैनल पर बहुत दिन से आप जुड़े हैं तो आपको मेरे बारे में जो है मेरे इन्फॉर्मेशन के बारे में आपको पता होगा और आप न्यू कैंडिडेट हो तो मेरे ऊपर ट्रस्ट करके आप जो है अच्छे से प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। इस video में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जितने सारे आप में से कैंडिडेट जो है नोटिफिकेशन को लेकर के पूछते रहते हैं, मैं आप सभी को इसके बारे में बताना चाहता हूं। तो आप सब लोग जो है इस video को लाइक कर दीजिए और आप अपने चैनल BANKING CAREER पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी को डेफिनेटली यहाँ से मदद मिलेगा, आप सभी को डेफिनेटली यहाँ से मोटिवेशन मिलेगा और भी आप अच्छे से अपने एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करेंगे और आपका जो है सक्सेस जो है आपको जरूर मिलेगा। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ LIC assistant notification के बारे में। दोस्तों, आप सभी को पता है कि रिसेंटली जो अभी केरला के कुछ जोन का रिजल्ट अभी जो है डिस्प्ले हुआ है और उसमें भी जो है पैनल इसका कैंडिडेट का नाम है, यानी जो अपना 2019 वाला नोटिफिकेशन आया था उसमें अब तक जो है 5800 कैंडिडेट का जो है अब तक ज्वाइनिंग हुआ है। और ये जो ऑफिशियल डाटा है, मैं आप सभी को एक लेटर भी शेयर किया था। ये जो कैंडिडेट इम्पैनल लिस्ट में है उनका इम्पैनल लिस्ट जैसे क्लियर होगा, जैसे उनका जो है क्लियर होगा वैसे जो है आप सभी को न्यू नोटिफिकेशन के लिए जो है आपका रास्ता जो है ओपन हो जाएगा और 2021 में इसका नोटिफिकेशन आएगा। अभी असिस्टेंट का नोटिफिकेशन कब आएगा इसके बारे में जो है कंफर्म इन्फॉर्मेशन नहीं है कि नोटिफिकेशन कब आएगा, लेकिन इतना है जितने सारे आ, मैं LIC के ऑफिसर से बात किया हूँ वो सब लोग एक ही बात बोलते हैं कि LIC assistant का नोटिफिकेशन जो है 2021 में आ सकता है। नोटिफिकेशन जो है आने का जो है काफ़ी अच्छा चांसेस है, तो नोटिफिकेशन आएगा। अब नोटिफिकेशन आने के बाद आप प्रिपरेशन करोगे तो फिर मुश्किल है सिलेक्शन लेना, तो आप पहले से आप प्रिपरेशन करो, जैसे नोटिफिकेशन आएगा तो आपको जो है उसमें मदद मिलेगा और आसानी से आप जो है एग्जाम को जो है आप क्रैक कर पाओगे। अब दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है LIC AAO journalist exam और LIC ADO exam. दोस्तों, LIC AAO journalist का नोटिफिकेशन जो है अब तक नहीं आया कुछ कारणवश से, लेकिन ये नोटिफिकेशन जो है अप्रैल और मई के मंथ में जो है आएगा। ये बहुत बड़े ऑफिसर ने जो है सेंट्रल ऑफिस जो है मुंबई का, वहाँ पर जो है एक ऑफिसर को मैं जानता हूँ, उन्होंने जो है बताया था कि LIC AAO journalist का नोटिफिकेशन जो है आने वाला है। तो आप ऐसे जितने सारे कैंडिडेट जो है LIC AAO journalist का नोटिफिकेशन का वेट कर रहे हैं, ये एग्जाम जो है SBI PO level का एग्जाम होता है।
तो आपको जो है अभी से अच्छे से प्रिपरेशन करना पड़ेगा, क्योंकि नोटिफिकेशन आने के बाद आप प्रिपरेशन करोगे तो आपका जो है सिलेक्शन लेना बहुत मुश्किल है, क्योंकि आज जो है डे बाय डे जो है आजकल कंपटीशन बढ़ रहा है, तो उसके लिए आपको अभी से जो है अच्छे से प्रिपरेशन करना पड़ेगा। तो I hope दोस्तों आप लोग जो है मेरे बात को आप समझेंगे और अभी से जो है आज से प्रिपरेशन स्टार्ट कर देंगे। और इसके लिए मैं आप सभी को अपना वेबसाइट लॉन्च कर दिया हूँ, वहाँ पर जा करके आप Current Affairs, आप बैंकिंग अवेयरनेस, बाकी सभी टॉपिक का जो है आप स्टडी कर सकते हैं। Career247 विजिट कीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हूँ, वहाँ से आपका काफ़ी अच्छा जो है प्रिपरेशन हो जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों LIC ADO notification के बारे में। दोस्तों देखो LIC ADO का notification 2019 में आया था, 2020 में नहीं आया, 2021 में नोटिफिकेशन आएगा, क्योंकि LIC ADO में जो है बहुत सारे कैंडिडेट जो है ज्वाइन करते हैं, छोड़ देते हैं। और LIC ADO की बात करें तो बहुत सारे जो है जोन में LIC ADO का वैकेंसी जो है खाली है, तो LIC ADO का notification आप सभी को जो है देखने को मिलेगा। ऐसे इसका जो है वेटिंग लिस्ट है, जिसको कंटीजेंसी लिस्ट बोलते हैं, अभी आना बाकी है। कुछ जोन का जो है आया भी था बीच में, कुछ जोन का जो है आना बाकी है, तो इसका भी नोटिफिकेशन का अच्छा चांस है। यानी दोस्तों मैं आपको ओवरऑल बात बताऊं तो LIC में 2021 में, 2022 में काफ़ी अच्छा चांसेस है, काफ़ी अच्छा मौका है, काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी क्रिएट होने वाला है, क्योंकि LIC जो है काफ़ी ग्रोथ कर रहा है। तो आप में से जितने सारे कैंडिडेट जो है इंटेलिजेंट है, अभी से आप अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे, आप जो है बाकी के चीज़ों पर जो है डिस्कशन पर जो है अपना टाइम वेस्ट नहीं करके आप स्टडी पर ध्यान देंगे तो आपको डेफिनेटली जो है इन सभी एग्जाम में सफलता मिलेगा। तो दोस्तों आप सब लोग जो है अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। आपके कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके जरूर पूछिए, मैं आप सभी को हेल्प करूंगा। और आप सभी के लिए मैं ग्रेडअप के टीम से बात करके आपको मैक्सिमम जो है Discount करवा दिया हूँ, 50% जो है आपको Discount करवा दिया हूँ, तो उसको जा करके आप जो है टेस्ट सीरीज ले लीजिए। मिनिमम प्राइस में आपको जो है काफ़ी अच्छे क्वालिटी का टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगा। और दोस्तों आप में से बहुत सारे कैंडिडेट जो है पूछते रहते हैं कि सर Memory based paper कहाँ मिलेगा, तो Memory based paper का आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसको जा करके आप लोग अटेम्प्ट कर लीजिए। प्रैक्टिस मॉक्स जैसे टीम से मैंने बात करके आप सभी के लिए Memory based paper का आपको जो है लिंक दिया हूँ, तो उसको जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट अटेम्प्ट कीजिए और अच्छे से जो है प्रिपरेशन कीजिए, आपको 100% सक्सेस मिलेगा। Thank you for watching BANKING CAREER, God bless you all.